इस आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस सब्जेक्ट का कंप्लीट playlist मिल जाएगा। Welcome to video number 3.2। Okay, यहाँ पे हम Acceleration डायग्राम बनाना सीखेंगे। ओके, ये जो आपको प्रॉब्लम दिख रहा होगा, जो आपको यहाँ पे दिख रहा है बनाया हुआ, वो ये अपना क्या है, वीडियो नंबर 2.8। ओके, यहाँ पे आई बटन में जाओगे तो आपको जो playlist मिलेगा वहाँ पे 2.8 नंबर में जब जाएंगे, 2.8 नंबर वाले वीडियो में हमने इस वाले प्रॉब्लम को वहाँ पे डिस्कस किया हुआ था। ओके, यस, ये अपने क्या है, फोर बार मैकेनिज्म है जहाँ पे मैंने उसका वेलोसिटी डायग्राम बना के दिखाया हुआ था। ओके, अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि Acceleration डायग्राम बनाने से पहले आपको वेलोसिटी डायग्राम बनाना पड़ेगा, है ना, क्योंकि यहाँ पे बनाते वक्त कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमें यहाँ से लेनी पड़ेंगी। तो इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ, इसी, इसी प्रॉब्लम को यस एक्सटेंड कर रहा हूँ Acceleration डायग्राम पे, है ना, क्योंकि यहाँ पे हमारा क्या, ये अपना कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम जिसको हम स्पेस डायग्राम बोलते हैं, और ये अपना क्या वेलोसिटी डायग्राम है, दोनों यहाँ बना हुआ है। और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हम फोकस करेंगे दैट इज Acceleration डायग्राम पे। और अगर, अगर आप मैं नया क्वेश्चन लेकर बनाऊंगा तो वहाँ पे इसको बनाने में, इसको बनाने में, फिर Acceleration बनाने में बहुत समय लग जाएगा। तो अगर आपने इस वीडियो को देखा नहीं तो प्लीज़ वीडियो, वीडियो देख लेना, दैट इज वीडियो नंबर 2.8, है ना। ओके, अब Acceleration डायग्राम के केस में ना हमारे पास दो केस हैं। ओके, देखो ये हमारा क्या है, ए बी, है ना, ए बी लिंक अपने दिया हुआ, दैट इज माई क्रैंक, जो क्या है कंप्लीटली रोटेट करेगा, है ना, ठीक है। अब क्वेश्चन जो है दो टाइप का बनता है। जब इस क्रैंक का, यस, इस क्रैंक का alpha, okay, alpha that is angular acceleration किसी क्वेश्चन में दिया रहता है, किसी क्वेश्चन में नहीं दिया रहता है। ओके, तो ये आपका जो वीडियो नंबर 3.2 है, यहाँ पे मैं जो Acceleration डायग्राम बनाऊंगा, ओके, वो मैं तब बनाऊंगा जब अल्फा की वैल्यू आपको क्वेश्चन में नहीं दी हुई है। आई बात समझ में? यस, अल्फा की वैल्यू अगर नहीं दी रहेगी तो Acceleration डायग्राम अपन कैसे ड्रॉ करेंगे। और जो अगला वीडियो रहेगा दैट इज वीडियो नंबर 3.3, मैं इसी क्वेश्चन को लूंगा वहां पर भी, लेकिन वहां पे क्या होगा, आपका अल्फा की वैल्यू को मैं अपने हिसाब से एक अज्यूम कर लूंगा। ओके, तो हम देखेंगे कि इस वीडियो में जहां पे मैं अल्फा की वैल्यू को नहीं ले रहा हूं, ओके, क्योंकि यहाँ पे अल्फा की वैल्यू नहीं दी हुई है, लेट सपोज, तो कैसे बनेगा। और अगला जो केस है दैट इज जहां पे आपको अल्फा की वैल्यू दी रहेगी वहां पे हमारा डायग्राम जो है कैसे बनेगा, बिल्कुल साइड बाय साइड रहेगा तो आपको, आपको कंपेयर करने में कोई तकलीफ ना हो। ओके, ठीक है, तो आपको पता होगा कि Acceleration डायग्राम जब बनाते हैं तो वहां पे हमको दो कंपोनेंट, कंपोनेंट लेना पड़ता है, दैट इज एक होता है रेडियल, ओके, और दूसरा अपने क्या होता है टेंजेंशियल होता है। ओके, यस, तो सिंस हमारे इस केस में जहां पे अपना इस A B link that is my crank का यहाँ पे आपको अल्फा की वैल्यू नहीं दी हुई है, तो हम इस केस में इस क्रैंक का हम क्या लेंगे, सिर्फ और सिर्फ रेडियल लेंगे। ओके, सिर्फ और सिर्फ रेडियल लेंगे, टेंजेंशियल नहीं ले पाएंगे क्योंकि टेंजेंशियल Acceleration में क्या होता है, अल्फा इंटू आर होता है, और अल्फा की वैल्यू यहाँ पे नहीं दी हुई है, है ना। लेकिन इसके अलावा जितने भी लिंक अदर लिंक्स होंगे, ओके, जितने भी अदर लिंक्स होंगे वहां पे आपको लेना पड़ेगा, ओके, दोनों लेना पड़ेगा, that is A T and A R. A T मतलब टेंजेंशियल Acceleration, ए आर मतलब रेडियल Acceleration. ओके, हम इस लॉजिक को जो है यहाँ पे अप्लाई करेंगे। फाइन, यस, आप देख सकते हो ये अपना क्या कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम है जिसको मैं यस बाउंड कर दिया हूँ। इसको भी ऐसा क्लोज कर लें ताकि ये अपना क्या है वेलोसिटी डायग्राम है। तो यहाँ पे हम क्या बनाएंगे, Acceleration डायग्राम बनाएंगे, है ना, ठीक है। तो Acceleration डायग्राम से पहले हमको करना क्या होगा, यस आपको एक बात ध्यान रखना है, कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम या फिर जब स्पेस डायग्राम मैं ड्रॉ करूंगा तो हमको लेना क्या है, हमेशा कैपिटल लेटर्स को यूज़ करना है। बट जब बात आती है हमारे वेलोसिटी डायग्राम की तो यहाँ पे हम क्या लेते हैं, स्मॉल लेटर्स लेते हैं, है ना। हम वहाँ पे डिस्कस किए थे स्मॉल लेटर्स हम क्या करेंगे, वेलोसिटी डायग्राम को ड्रॉ करेंगे। लेकिन जब मैं Acceleration डायग्राम ड्रॉ करूंगा तो वहां पे स्मॉल लेटर लूंगा, लेकिन उसके ऊपर मैं एक डैश लगाऊंगा। ओके, डैश मतलब यस प्राइम। ओके, जैसे कि यहाँ पे लिखा है ए डैश, नहीं यहाँ पे लिखा है ए कॉमा डी लिखा है, तो यहाँ पे हमारा क्या होगा, A dash comma D dash, या फिर उस डैश को हम क्या बोलते हैं, प्राइम बोलते हैं। तो यहाँ पे मैं यूज करूंगा A prime comma D prime, इस टाइप से हम यहाँ पे दिखाएंगे। लेकिन उसके पहले मुझे करना क्या होगा, यहाँ पे एक स्केल लेना पड़ेगा, और स्केल के लिए क्या चाहिए, मुझे एक वैल्यू चाहिए। तो वैल्यू हम किसका निकालेंगे यहाँ पे, yes acceleration of this point B. Okay, क्योंकि ये अपना पॉइंट क्या है, अपना फिक्स है, है ना। और यहाँ पे हमारा क्या है, सिर्फ और सिर्फ रेडियल कंपोनेंट आएगा, है ना। तो यहाँ पे यस देखो, that is हम क्या निकालेंगे यहाँ पे, वेलोसिटी सॉरी एक्सेलरेशन निकालेंगे, है ना, रेडियल एक्सेलरेशन निकालेंगे। ओके, रेडियल एक्सेलरेशन निकालेंगे किसका, ए बी का निकालेंगे, that is B with respect to A. अब यहाँ पे हमारे पास इस लिंक का हमको यहाँ पे अल्फा की वैल्यू नहीं दी हुई है, तो यही हमारा क्या हो जाएगा, that is yes हमें पता है कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फॉर्मूला, एक्सेलरेशन जो होता है वो अपना क्या होता है, root over of A T का square, okay, plus A R का स्क्वायर, मतलब एक्सेलरेशन टेंजेंशियल एक्सेलरेशन का स्क्वायर प्लस रेडियल एक्सेलरेशन का स्क्वायर। ओके, अब यहाँ पे जो अपना टेंजेंशियल है इसके केस में एग्जिस्ट नहीं करेगा, बिकॉज यहाँ पे अपना अल्फा की वैल्यू नहीं दी हुई है। तो क्या होगा, root over of A R का square that is A R, तो ए अपना क्या होगा, ए आर के इक्वल होगा, दैट इज रेडियल एक्सेलरेशन के इक्वल हो जाएगा। तो इसी को मैं क्या बोलूंगा, that is equals to yes that is A B. Okay, ये आप फिर बोल सकते हो A B A, that is acceleration of B with respect to A. और ये हमारा क्या हो जाएगा, दस यस फॉर्मूला अपना क्या होता है, अगर मैं रेडियल निकाल रहा हूँ तो उस, उस केस में फॉर्मूला क्या होता है, वी स्क्वायर अपॉन आर। तो V square, okay, V square कौन सा, velocity of B, okay, velocity of B with respect to A बोलो, यस। और V square upon R, R मतलब क्या होगा, ए बी लेंथ का distance, okay, yes that is B A बोलो या फिर ए बी बोलो, एक ही मतलब है। अब यहाँ पे क्वेश्चन में आपको यस हमने यहाँ पे वी बी निकाला हुआ, that is how much, 0.50 metre per second. तो यहाँ पे लिखो 0.5, ओके 0, इसका होल स्क्वायर कर लो, अपॉन यहाँ पे क्या आएगा, ए बी, ए बी का लेंथ हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है, okay that is 40 M M, है ना। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, I hope, yes 40 M M दिया हुआ है, crank O B that is 40 M M. तो इसको अगर मीटर में चेंज करूँगा तो कितना हो जाएगा ये, That is zero point zero four zero. Okay, yes, इसको अपन कैलकुलेट कर लेंगे by the help of calculator. इसको कैलकुलेट करने पे you will get value of six point two five metre per second square. ध्यान रखिएगा यहाँ पे हम क्या निकाल रहे हैं, यस एक्सेलरेशन निकाल रहे हैं, जिसका यूनिट क्या होता है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर। आई बात समझ में? यस। अब मुझे करना क्या है, एक स्केल लूंगा मैं यहाँ पे, एक स्केल लेके यहाँ पे हम बनाएंगे। ओके, अब यहाँ पे six point two five metre per second square को मैं यहाँ पे क्या लूँ, लेट सपोज मैं यहाँ पे मानता हूँ one metre per second square is equal to one metre per okay one centimetre, है ना। तो यहाँ पे जब मैं Acceleration डायग्राम बनाऊंगा, ओके, यहाँ पे जब मैं Acceleration डायग्राम बनाऊंगा, यस Acceleration डायग्राम हम यहाँ बनाएंगे, और जो स्केल मैं यहाँ पे अज्यूम कर रहा हूँ that is one metre per second square is equal to one centimetre. Fine, yes. हमारा सिर्फ और सिर्फ फोकस कहाँ पे होगा, ये दो डायग्राम और यहाँ पे जो बनाने वाला हूँ, है ना। तो यस, हमारे पास फिक्स पॉइंट कौन से कौन से, ए और डी है। तो यहाँ पर मान लो मैं एक फिक्स पॉइंट दिखाता हूँ, that is A dash comma D dash. Okay, yes, dash लगाया मतलब समझ लो कि यह अपना क्या है, Acceleration डायग्राम है। अब एक काम करते हैं, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। ओके, जूम करने से पहले मैं क्या करूंगा, इस, इस, इसको एटलीस्ट मैं शो कर लेता हूँ। ओके, ठीक है। तो मुझे पता है इस लिंक ए बी का जो एक्सेलरेशन दैट इज 6.25, और इसका डायरेक्शन कैसा होगा, यस ये हमारा क्या रेडियल एक्सेलरेशन है। तो क्या होगा, मेरे पास ए वाला पॉइंट पता है, ओके, तो डायरेक्शन कैसा होगा, बी से ए। ओके, बी से ए देखो कैसा होगा, ये नीचे की तरफ आएगा। ध्यान रखना क्या बोल रहा हूँ मैं, मेरे पास यहाँ कौन सा पॉइंट पता है, ए पता है, मुझे क्या निकालना, बी निकालना है। लेकिन यहाँ पे रेडियल एक्शन कैसा होता है, टुवर्ड सेंटर होगा, टुवर्ड सेंटर मतलब नीचे की तरफ, ओके, मतलब ये नीचे आएगा, है ना। इसके पैरेलल अपन यहाँ पे लाइन ड्रॉ करेंगे जो कहाँ पे आएगा, नीचे आएगा। फाइन, यस। सेट स्क्वायर का यूज करते हुए कैसे यहाँ पे पैरेलल लाइन ड्रॉ करूंगा, यस इसके अलॉन्ग, ओके, ए बी के पैरेलल यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ होगा, लेकिन किधर होगा, ए डैश के नीचे होगा। तो देखो यहाँ पे इसको यहाँ पे लाके फिक्स किया, ओके, फिर ये जो है इसको यहाँ पे लाके फिक्स कर दिया हूँ, ओके, फिर इसको ऐसा हटाया, इसको यहाँ पे ले गया, कहाँ तक का, यस यहाँ तक आ गया। तो यहाँ से अब एक हल्का लाइन ड्रॉ कर लिया मैं, ठीक है, यस। कैसे ड्रॉ किया मैं, आपको दिख रहा होगा, इसके पैरेलल इसको फिक्स किया मैं, फिर इसको मैं लेके आ गया यहाँ पे, इसको यहाँ पे ऐसा फिक्स कर दिया। फिक्स करने के बाद देखो हम क्या किए, इस वाले को यहाँ पे लेके आया। अब इसके पैरेलल अपने ये लाइन हुआ कि नहीं, यस, इसको यहाँ पे लाके अगेन यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर दिया, है ना, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, स्केल लेके आएंगे और 6.25 सेंटीमीटर देखेंगे। तो 6.25 को मैं क्या बोल सकता हूँ, 6.2 और 6.3 के बीच में जो पॉइंट है वो उसको मार्क करूंगा मैं यहाँ पे। तो 6.2 6.3 मतलब ये वाला पॉइंट होगा, यस। तो यहाँ से लेके यहाँ तक का जो है इसको मैं यहाँ पे डार्क कर दिया, फाइन, यस। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये पॉइंट अपना क्या होगा, that is point B dash, okay, this is my point B dash. अब ये हमारा क्या है, सिंस <clears throat> ओके आपको दिख रहा होगा यहाँ पे अल्फा की वैल्यू नहीं दी हुई है ना, सिर्फ और सिर्फ रेडियल वैल्यू अपन लिए हैं, लेकिन यस यस, यहाँ पे अल्फा ये अपना जो रेडियल वैल्यू है, लेकिन यहाँ पे टेंजेंशियल वैल्यू नहीं है, तो ये हमारा क्या होगा, yes that is resultant acceleration of link A B. Fine. अब मुझे करना क्या है, बी को शो करना है ना, बी के लिए यस बी को मैं यहाँ पे शो कर चुका हूँ। अब मुझे यहाँ पे सी का शो करना है, तो सी के लिए हम क्या करेंगे, अगेन पहले हम क्या करेंगे, रेडियल लेंगे। देखिए हमारा, हमारे पास दो एक्सेलरेशन होता है, एक होता है रेडियल, एक होता है टेंजेंशियल। लेकिन पहले हम क्या लेते हैं, रेडियल लेते हैं, उसके बाद हम यहाँ पे लेते हैं टेंजेंशियल। तो रेडियल की वैल्यू अपन यहाँ निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे, यस हमारे पास बीसी का लेंथ पता है और बीसी का एक्सेलरेशन नहीं, बीसी एक्सेलरेशन निकालने के लिए रेडियल निकालने के लिए मुझे यहाँ पे दो वैल्यू चाहिए, दैट इज वी और लेंथ। ओके, तो वेलोसिटी को मैं यहाँ से ले सकता हूँ। ओके, वेलोसिटी की वैल्यू को अपन यहाँ से ले सकते हैं और लिंक का जो आपको वैल्यू है, okay that is in metre, आपको यहाँ पे क्वेश्चन में दिया रहेगा, मतलब मिलीमीटर में दिया रहेगा, आपको वहाँ पे मीटर में आप उसको चेंज कर सकते हो। ठीक है, तो अब, अब हम क्या निकालेंगे, दैट इज यस, अब हम यहाँ पे निकालना सीखेंगे that is radial acceleration of B C या फिर सी भी बोलो, है ना। ओके, क्योंकि सी मुझे निकालना है और बी यहाँ पे ऑलरेडी मेरे पास यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। Fine, okay, so this equals to what, yes velocity of C B इसका square upon C B length. Okay, तो क्वेश्चन में आपको सी बी जो लेंथ है आपको दिया हुआ है क्या, देखो तो सी बी लेंथ आपको दिया होगा यहाँ पे। ओके, सी बी का लेंथ देखो यहाँ पे कहाँ लिखा हुआ है, हम्म, B C, okay, and A D are of equal length. और ए डी देखो कितना लिखा है यहाँ पे, ए डी अपना फिक्स है and that is given as 150 M M. तो C B that is B C का हमको यहाँ पे लेंथ दिया दैट इज 150 एम एम। तो 150 एम एम को जब मैं मीटर में लिखूँ कितना होगा ये, yes that is 0.15। Okay, 150 M M को हम जब मीटर में लिखें दैट इज 0.15। ओके, बट वेलोसिटी के लिए मुझे यहाँ पे क्या चाहिए, यहाँ पे वेलोसिटी आपको दिया हुआ है सी बी का, उसको अपन कैलकुलेट कर लेंगे, है ना। और यहाँ पे वेलोसिटी डायग्राम में हमने जो स्केल लिया था दैट इज 0.5 मीटर पर सेकंड इज इक्वल टू 4 सेंटीमीटर, है ना। तो यहाँ पे जो भी सेंटीमीटर आएगा उसको हम क्या करेंगे, 0.5 अपॉन 4 से उसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो मुझे यहाँ पे क्या मिलेगा, इस लिंक का वेलोसिटी मिल जाएगा, है ना। ठीक है, तो जल्दी से इसको अपन यहाँ पे मेजर कर लेते हैं। ये कितना है, यस ये अपना आ रहा है 1.6 सेंटीमीटर के आसपास। ओके, 1.6 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 1.6 इंटू 0.5 अपॉन 4 करेंगे। यस, तो 1.6 इंटू 0.5, ओके, डिवाइड बाई 4, तो ये हमको कितना मिला, 0.2। ओके, 0.2 मीटर पर सेकेंड, है ना। ठीक है, तो इसकी वैल्यू को अपन यहाँ पे रख लेते हैं जल्दी से। यस, तो 0.2 का स्क्वायर। ओके, अब इसको मैं जल्दी से कैलकुलेट करके आपको बताता हूँ कितना आएगा इसका वैल्यू। यस, इसकी वैल्यू जो आ रही है कैलकुलेट करने पे दैट इज 0 पॉइंट two seven metre per second square. Okay, ये हमको मिला, फाइन। अब इसका डायरेक्शन कैसा होगा, देखो मेरे पास बी वाला पॉइंट है कि नहीं, यहाँ पे देखो अपने पास बी वाली पॉइंट दी हुई है। ओके, तो मुझे क्या आना है, सी से बी की तरफ आना है। क्या कैसा होगा इसका radial distance, that is radial direction कैसा होगा, इधर तरफ होगा, है ना, इधर तरफ, मतलब इसके पैरेलल हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे, इधर तरफ ड्रॉ करेंगे। फाइन, ठीक है। अब जल्दी से इसको देखते हैं कैसे ड्रॉ करेंगे। यस, यहाँ पर देखो इसको मैं ला के पहले यहाँ फिक्स कर दिया। ओके, यस, अब इसको यहाँ पे ला के फिक्स कर दिया। अब इसको मैं लूज कर रहा हूँ, कहाँ तक लेके आऊँ, नीचे तक लेके आऊँगा, है ना। ठीक है, एक काम करते हैं, यहाँ तक नहीं आ रहा है, थोड़ा और पीछे ले आते हैं इसको, इसको और थोड़ा पीछे लेके आ गया। यस, इसको अब ला के फिक्स करूँगा। अब इसको ढीला करूँगा, है ना, कहाँ पे लेके आऊँगा, बी वाले पॉइंट पे लेके आऊँगा। ओके, बी वाले पॉइंट पे लेके आया, आपको मिला बी वाला पॉइंट, है ना। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, इधर लाइन खींचेंगे, क्योंकि बी अपना इधर है और सी इधर है, है ना। मुझे सी निकालना विद रिस्पेक्ट टू बी, तो ये अपना होगा रेडियल डायरेक्शन, है ना। जैसे अपन बी निकाले विद रिस्पेक्ट टू ए नीचे लिए थे, वैसे अपने पास अब बी है, मुझे क्या निकालना, सी निकालना है, तो कैसा होगा, ये इधर होगा, है ना, तो इधर लेंगे अपन। यस, और ये अपना क्या रेडियल है, है ना, रेडियल और टेंजेंशियल अपन जो यहाँ पे लाइन ड्रॉ करेंगे that is hidden line show करेंगे, और जो भी रिजल्टेंट होगा उसको अपन क्या करेंगे, सॉलिड लाइन से उसको शो करेंगे, है ना। तो यहाँ पे यस हिडन लाइन शो कर दिया हूँ। अब ये कितना होगा, है ना, कितना सेंटीमीटर का होगा, यहाँ पे देखो, yes that is 0.27 metre per second square दिया हुआ है, और यहाँ पे जो मैंने स्केल लिया that is 1 metre per second square is equal to 1 centimetre. तो ये कितना होगा, 0.2 सेंटीमीटर और 0.3 सेंटीमीटर के आसपास कुछ होगा, है ना। तो 0.3 यहाँ पे मैं इसको अज्यूम कर लेता हूँ, तो यहाँ पे 0.3 सेंटीमीटर मैं यहाँ पे इसको ले लेता हूँ, और 0.3 कितना होगा, यस बहुत ही पास में होगा, है ना, बहुत ही पास में होगा। यस, ये अपना मिला। दिस पॉइंट इज व्हाट, ये अपना होगा that is radial acceleration of C B. Fine, बहुत नजदीक में है ना। अब अगर अपना ये अगर रेडियल है तो इस वाले पॉइंट को मैं क्या लेता हूँ, लेट सपोज एक्स मान लेता हूँ। क्यों? क्योंकि रेडियल और टेंजेंशियल क्या होता है, आपस में 90 डिग्री होता है, है ना। रेडियल एक्शन क्या है, ये वाला है, और टेंजेंशियल कौन सा, ये वाला है, तो दोनों आपस में 90 डिग्री बंद है कि नहीं, यस। तो टेंजेंशियल जो बनेगा, टेंजेंशियल का अपन यहाँ पे वैल्यू नहीं निकाल सकते हैं। ओके, टेंजेंशियल की वैल्यू जो है जनरली क्वेश्चन पूछता है कि इसके टेंजेंशियल की वैल्यू कितनी होगी, तो टेंजेंशियल के मुझे करना क्या होगा, इस लाइन के 90 डिग्री पे मुझे एक लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा, है ना। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इस लाइन के 90 डिग्री पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे। ओके, यस, लेट सपोज ये अपना इसका ये 90 डिग्री ये वाला है। ओके, अब मुझे करना क्या है, इसके पैरेलल मुझे लाइन ड्रॉ करना है, लेकिन इस वाले पॉइंट से पास होना चाहिए, है ना, जहाँ पे अपना क्या है पॉइंट एक्स है। तो इसको मैं यहाँ पे ले आता हूँ।
ओके लिया है, या फिर इसको मैं यहाँ पे ले आता हूँ पहले, है ना, इसको मैं यहाँ पे लेके आ गया और इसको मैं यहाँ पे मीट करवाया दिया। ओके, अब थोड़ा पीछे लेके आऊँ, कहाँ तक लेके आऊँगा मैं, यस इस एक्स पॉइंट तक लेके आऊँगा। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, अगेन एक <clears throat> हिडन लाइन ड्रॉ करेंगे। ओके, अब ये ऊपर भी होगा नीचे भी होगा, क्योंकि मुझे नहीं पता है कि टेंजेंशियल का जो पॉइंट है, ओके, वो लेंथ कितना है और किस डायरेक्शन पे है, ऊपर भी है कि नीचे में भी है। तो मैं ऊपर और नीचे दोनों तरफ यहाँ पे हिडन लाइंस को जो यहाँ पे, यहाँ पे देखो शो कर दिया हूँ। ओके, और ये जो एक्स्ट्रा लाइन है उसको मैं यहाँ पे रब कर दे रहा हूँ। ये एक्स्ट्रा लाइन को मैं इसलिए बनाया था ताकि मैं यहाँ पे पैरेलल लाइन को ड्रॉ कर सकूँ, बराबर, ठीक है। अब यहाँ पे हम यहाँ पे जो है मतलब सी पॉइंट को बी के रेस्पेक्ट में यहाँ पे शो नहीं कर पाया हूँ, है ना, लेकिन मैं एक लाइन ड्रॉ कर लिया हूँ, इसी लाइन पे कहीं ना कहीं अपना पॉइंट सी आएगा, ठीक है, ठीक है। अब मुझे करना क्या है, हमारे को सी तो निकालना पड़ेगा, लेकिन हमको डी वाला पॉइंट भी यहाँ पे दिया हुआ है, है कि नहीं। तो हम सी को निकालेंगे with respect to D. Okay, तो हम पहले क्या लेंगे, रेडियल डायरेक्शन लेंगे। रेडियल कैसा होगा, इधर होगा टुवर्ड्स डी, मतलब इसके इधर तरफ कहीं होगा, है कि नहीं, इधर कहीं होगा। और उसकी वैल्यू कितनी होगी, तो इसको अपन देख लेते हैं यहाँ पे। यस, अगेन यहाँ पे लूंगा मैं रेडियल लूंगा, radial acceleration of, uh, C with respect to D, and this is equals to how much, अपना कितना होगा ये, that is V square C D upon में सी डी। ओके, यस, हमार, हमारे पास यहाँ पे ऑलरेडी वी सी डी की वैल्यू दी हुई है, that is zero point three seven five. Okay, तो यहाँ पे देखो zero point three seven five इसका स्क्वायर कर लो, अपॉन में सी डी का लेंथ that is zero point zero eight. ये अपना किसमें मीटर में रखा हुआ है, ध्यान रखिएगा, है ना। तो मुझे करना कि इसको कैलकुलेट करना बस। यस, इसकी जो वैल्यू है that is one point seven six के आसपास आ रहा है, वन पॉइंट सेवन सिक्स लेंगे इसको, है ना। तो इसको मैं लिख लेता हूँ that is one point metre per second square. ये हमारा क्या है, यस, रेडियल एक्सेलरेशन का, ओके, रेडियल एक्सेलरेशन का value, okay, that is towards नीचे, है ना। सी वाला पॉइंट निकालना with respect to D, D मुझे पता है, तो मुझे नीचे आना है, कितना नीचे आना है, one point seven six metre per second square. Scale के हिसाब से कितना होगा, वन पॉइंट सेवन या फिर वन पॉइंट एट सेंटीमीटर, है ना। तो वन पॉइंट सेवन और वन पॉइंट एट के बीच में जो भी रहेगा पॉइंट, उसको मैं यहाँ पे मार्क कर लूंगा, फाइन। अब मुझे करना क्या होगा, इस लाइन के पैरेलल मुझे यहाँ पे एक और लाइन ड्रॉ करना, पासिंग थ्रू डी, ओके, और कहाँ पे होगा, ये नीचे की तरफ होगा। सी निकालना with respect to D, okay, इसका रेडियल डायरेक्शन कैसे होगा, radial direction that is towards D, तो इसका कहाँ पे होगा, नीचे होगा, है ना। अगेन ये हमारे क्या रेडियल और टेंजेंशियल जो लाइंस होते हैं उसको हम कैसे करते हैं, yes that is dotted lines show करते हैं ना, हिडन लाइंस उसको शो करते हैं। ओके, तो इसको मैं यहाँ पे जल्दी से दिखा देता हूँ। ये अपना हो गया, ये पैरेलल यहाँ पे हो गया, देखो। ओके, अब इसको हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा नीचे ले आता हूँ, है ना, इसको थोड़ा नीचे ले आता हूँ। यस, यहाँ पे हो गई है। अब इसको स्केल को हम क्या करेंगे, नीचे ला के इसको फिक्स कर देंगे, फिक्स हो गई है। अब इसको मैं स्लाइड करूंगा इसके ऊपर, ओके, कहाँ तक स्लाइड करूंगा मैं, इस पॉइंट तक स्लाइड करूंगा, है ना। तो देखो ये अपना पॉइंट आ गया। ओके, अब इसको मैं हटा देता हूँ, स्केल को हटाता हूँ, यहाँ पे एक हल्का सा हिडन लाइन यहाँ पे शो कर लेता हूँ, that is ओके, ये अपना हिडन लाइन हो गया। और इसकी लेंथ, इस लाइन की लेंथ कितनी होगी, देखो 1 मीटर पर सेकंड का equal is equals to 1 centimetre होता है। तो यहाँ पे इसका जो radial acceleration that is 1.76, that is 1.8 मान लो। ओके, तो 1.8 मतलब 1.7 और 1.8 के बीच में पॉइंट मार्क करना बस मुझे, है ना। तो 1.6, 1.7, 1.8, ओके, तो 1.7 और 1.8 के बीच में एक पॉइंट को मैं यहाँ पे मार्क कर लिया हूँ। ओके, ठीक है, इसको मैं यहाँ पे जोड़ दिया। अब ये अपना जो है, ओके, ये अपना क्या है, radial acceleration of C D. Okay, और इस वाले पॉइंट को मैं यहाँ पे एक्स बना तो इसको मैं क्या मानता हूँ, लेट्स सपोज वाई मान लेता हूँ। ओके, अब मुझे करना क्या, इस लाइन के 90 डिग्री लाइन ड्रॉ करना है ना, ठीक है। तो इस लाइन के 90 डिग्री अपन एक लाइन देख लेते हैं। यस, यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर दिया मैं। अब मुझे करना क्या, इस लाइन के पैरेलल मुझे यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करना है, पैरेलल टू दिस लाइन, ठीक है। अब देखो मैं कैसे इसको ड्रॉ कर रहा हूँ। पहले हम क्या किया, इसको यहाँ पे लाके इस लाइन पे ना, इस लाइन पे मैं इसको लाके रखा, ओके, रख दिया, इसका स्केल को लाके नीचे फिक्स कर दिया। ओके, अब इसको जो नीचे स्लाइड कर रहा हूँ मैं, ओके, नीचे स्लाइड करने पे क्या होगा, मुझे स्लाइड करने पे नीचे वाला पॉइंट मुझे दिखेगा। ओके, ये दिखा मेरे को। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, yes that is dotted line यहाँ पे मैं शो करूंगा again, passing through this point Y. Okay, ठीक है। अब इस एक्स्ट्रा पॉइंट को मैं यहाँ पे इरेज कर लेता हूँ, ठीक है। मुझे क्या निकालना था, पॉइंट से निकालना है with respect to B and C, okay, sorry B and D. तो बी के रेस्पेक्ट में मुझे एक लाइन ये मिला जो कि अपने क्या टेंजेंशियल एक्सेलरेशन को शो कर रहा है लिंक बी सी का। और डी के रेस्पेक्ट में जब मैं देखा तो ये अपना रेडियल था, ओके, सी डी लिंक का ये रेडियल एक्सेलरेशन था, और इसका 90 डिग्री ये हमारा क्या हुआ, पूरा का पूरा टेंजेंशियल एक्सेलरेशन हो गया। तो देखो ये लाइन, ये परपेंडिकुलर लाइन जो है, ओके, अपने क्या 90 डिग्री पे है और भी अपने क्या है 90 डिग्री पे है। ओके, दोनों परपेंडिकुलर लाइन जो है, मतलब दोनों टेंजेंशियल लाइन है, है ना, कहाँ के मीट कर रहा है, यहाँ पर के मीट कर रहा है। ओके, तो ये अपना क्या होगा, पॉइंट सी डैश हो जाएगा। आई बात समझ में? तो जैसे आपको सी डैश मिलता है तो क्या करिए, सी को जोड़िए डी के साथ, ओके, क्योंकि ये हमारा क्या है, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन है। Okay, this is what, this is A T of what, this C D link, है ना। और ये अपना क्या था, A R of this C D link, मतलब radial acceleration of link C D, this is tangential acceleration of link C D. Okay, तो इसको जब मैं यहाँ पे जोड़ूंगा, ओके, इसको जब अपन यहाँ से जोड़ लेंगे तो ये हमको जो मिलेगा that is, yes, that is acceleration of link C. Okay, या फिर इसको बोल सकते हो सी डी, फाइन। वैसे ही अब इसको अपन जोड़ लेते हैं, ये अपना पॉइंट बी था, ये अपना पॉइंट एक्स था, और यहाँ पे मुझे क्या मिला, दैट इज सी डैश। तो इसको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, दैट इज ये अपना क्या है, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन ऑफ, ये अपना क्या है, देखो सी की तरफ जा रहा है कि नहीं, तो ये अपना होगा सी बी। ओके, और रेडियल के लिए हमारे पास यहाँ पे बहुत ही छोटी सी वैल्यू, तो यहाँ पे मैं नहीं दिखा रहा हूँ, है ना, ठीक है। तो इसको आप क्या करेंगे, इसको लेके जोड़ देंगे दैट इज सी के साथ, सी डैश के साथ। तो ये जो है ये हमको क्या मिलेगा, that is yes acceleration of C with respect to B, fine. और ये जो था दैट इज ए से जो बी गया था that is my What B with respect to A. Fine, तो ये अपना हो गया है एक्सेलरेशन डायग्राम। फाइन, तो यहाँ पे अब मान लो क्वेश्चन में क्या क्या चीज पूछा गया है। मान लो आपको पूछा गया क्या बताओ, यहाँ पे पूछा गया लेट्स सपोज टेंजेंशियल एक्सेलरेशन पूछा गया, ठीक है, किसका, बीसी लिंक का। ओके, यहाँ पे टेंजेंशियल जो है उसके लिए, उसके रिगार्डिंग आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा। वैसे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होता क्या है, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन जो होता है ये अपना क्या होता है, अल्फा इंटू आर होता है। आर अपना क्या डिस्टेंस होगा, तो डिस्टेंस जो है क्वेश्चन में हमेशा दिया रहेगा। हमको क्या पूछ सकता है, यस दैट इज अल्फा की वैल्यू किसी भी लिंक का। ओके, किसी भी लिंक का हमको यहाँ पे अल्फा की वैल्यू पूछ सकता है। ओके, ठीक है, तो मान लो अपना अल्फा की वैल्यू किसका पूछा हुआ है, इस लिंक का पूछा, दैट इज सीडी का लिंक पूछा हुआ है ना। सीडी लिंक का मुझे क्या पूछा है, अल्फा की वैल्यू पूछी हुई है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे that is C B. Okay, वैसे यहाँ पे क्या आएगा, सी बी आएगा, और यहाँ पे जो आर लिखा है यहाँ पे अपना क्या आएगा, सी बी आएगा। ओके, यस, सी बी बोलो या फिर बी सी बोलो, एक ही मतलब है। यस, मैग्नीट्यूड वाइज मैं बात कर रहा हूँ। तो मुझे क्या चाहिए, इसकी वैल्यू चाहिए ना यहाँ पे। ओके, मुझे क्या चाहिए, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन वैल्यू चाहिए। तो हमको करना क्या पड़ेगा पहले, यस, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन वैल्यू को मैं यहाँ से निकाल सकता हूँ। ओके, यहाँ से अगर मैं इसको वैल्यू निकाल लूंगा और सीबी की वैल्यू जो है हमको क्वेश्चन में दी रहेगी, तो हम क्या निकाल लेंगे, अल्फा की वैल्यू निकाल लेंगे। आपको क्वेश्चन में हमेशा अल्फा की वैल्यू पूछी रहेगी किसी भी लिंक का। कैसे निकालेंगे, इस वैल्यू को अपन निकालेंगे by the help of this acceleration diagram. CB की वैल्यू क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो हमको क्या निकालना है, अल्फा बी सी की वैल्यू निकालनी है या फिर अल्फा सी बी की वैल्यू। अब बात आती है कि A T C B, A T C B देखो कहाँ पर ही है, yes, A T C B, A T C B that is tangential acceleration of link C B. तो मुझे करना क्या होगा, यहाँ से लेके, okay, that is point X लेके यहाँ तक की वैल्यू को निकालना है पहले। ओके, देखना कि वैल्यू है कितना, मेजर कर लेते पहले इसको। Okay, this is, this comes out to be कितना आ रहा है ये, 4.7 के आसपास आ रहा है। ओके, तो 4.7 सेंटीमीटर मतलब देखो अगर 1 metre per second square is equal to 1 centimetre, तो 4.7 सेंटीमीटर कितना होगा, 4.7 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ओके, तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, 1.4, एक मिनट कितना था ये, यस 4.7 था ना, यस दैट इज, इसकी वैल्यू कितनी थी ये, 4.7, 4.7 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ओके, अब मुझे क्या चाहिए, अल्फा की वैल्यू चाहिए, अल्फा सी बी की वैल्यू चाहिए, और बी सी की वैल्यू यहाँ पे क्वेश्चन कितनी दी हुई है, C B that is 0.15 metre है ना, तो यहाँ पे लिखो 0.15। अब करना क्या है, आपको अल्फा के सी बी की वैल्यू निकालनी है, तो इसको आप आराम से निकाल सकते हो, दिस अपॉन दिस है ना। इसको कैलकुलेट करने पे जो मुझे वैल्यू मिला दैट इज, देखो कितना आ रही है, 31.33, तो इसकी वैल्यू कितनी है, 31.33। यूनिट क्या आपको पता है इसका, radians per second square. Okay, क्योंकि अपन क्या निकाल रहे हैं, अल्फा निकाल रहे हैं। वैसे अगर आपको निकालने बोला है, लेट सपोज आपको सी डी लिंक का क्या निकालने बोला है, अल्फा निकालने बोला है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यस अगेन टेंजेंशियल लेंगे है ना, tangential acceleration of C D. Okay, this equals to alpha C D into link C D की वैल्यू। ओके, तो मुझे यहाँ पे क्या चाहिए, अल्फा की वैल्यू चाहिए ना, यहाँ पे अल्फा सी डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, A T C D that is tangential acceleration of link C D upon में लिंक सी डी की वैल्यू। ओके, ठीक है। अब यहाँ पे सी डी की वैल्यू हमको पता है, सी डी की देखो वैल्यू कितनी, जीरो पॉइंट जीरो एट है ना, तो यहाँ पे जीरो पॉइंट जीरो एट मीटर यहाँ पे हो गया। अब मुझे करना क्या है, ए टी सी डी निकाल। ए टी सी डी मतलब देखो ए टी सी डी, थोड़ा जूम इन कर लूँ क्या, यस आपको अब दिख रहा होगा है ना, tangential acceleration of link C D. ये अपना क्या था, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन था from this here to here. तो मुझे करना क्या होगा, यहाँ पे इसको मेजर कर लेता हूँ जल्दी से, आप भी देखते जाओ अच्छे से। ये देखो अपना कितना आता है, ये 4.5 के आसपास आ रहा है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक का देखो लेंथ कितना अपना ये 4.5 सेंटीमीटर है। और मुझे पता है कि 1 metre per second square is equal to 1 centimetre है ना, तो 4.5 सेंटीमीटर है ना, ये अपना कितना था 4.5 सेंटीमीटर था ये, यस 4.5 centimetre is equal to 4.5 metre per second square. तो यहाँ पर रखेंगे 4.5। ओके, अब क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे। देख लो 4.5 divide by point zero eight that is how much, 56.25। Okay, तो इसके लिए कितनी आएगी, 56.25 रेडियंस पर सेकेंड स्क्वायर। किसकी वैल्यू है ये, अल्फा सी डी की वैल्यू। तो इस टाइप से जो है आपको क्वेश्चन में किसी भी लिंक का, ओके, किसी भी लिंक का आपको क्या पूछेगा, अल्फा पूछेगा। बट ध्यान रखना हमेशा कि ये जो क्रैंक होगा, क्रैंक के लिए हमेशा क्वेश्चन में दिया रहेगा। अगर दिया रहेगा तो जो तरीका बनाने का उसको अपन अगले वीडियो में देखेंगे, और अगर मान लो नहीं दिया हुआ है तो इस वीडियो में जैसा बनाया हूँ वैसे बनाएंगे। लेकिन अगले जो लिंक होंगे इस, इस क्रैंक को छोड़ के बाकी और जितने भी लिंक होंगे उस केस के लिए आपको वहां पे अल्फा की वैल्यू नहीं दी रहेगी और आपको वहां पे पूछेगा। ओके, वहां पे आपको नहीं चाहिए वैल्यू, आपको वहां पे निकालना आना चाहिए। कैसे निकालना आना चाहिए ये आपको मैं लॉजिक बता दिया हूं। ओके, मैं यहाँ पे आपको बना के दिखाया, दैट इज लिंक बीसी और लिंक सीडी का हम कैसे निकालेंगे, दैट इज अल्फा. ओके, तो आई होप आपको इस वीडियो में काफी कुछ क्लियर हो चुकी है। ये अपना रह गया Acceleration Diagram। अगले वीडियो हम देखें जहां पे अल्फा ए बी की वैल्यू क्वेश्चन में दी हुई है, that is my case number 2। Okay, thank you so much for watching this video. Thank you.